हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। ChinuGungun Ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हमारी रसोई में बन रहा है aloo chole ki sabji, और वो भी हम बनाएंगे बिना लहसुन प्याज के, और उसमें टेस्ट आएगा बहुत ही अच्छा। इसके लिए मैंने chole भिगो दिए थे रात को ही, या फिर 2-4 घंटे के लिए हमें chole भिगो देने हैं और इनको धो के अच्छे से मैं कुकर में ट्रांसफ़र कर दूँगी। और मैंने लिए हैं 4 से 5 आलू, 5 छोटे आलू हैं तो मैंने 6 लिए हैं और इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिए हैं। आलूओं को मैंने पहले उबाला नहीं है, डायरेक्ट मैं chole के साथ ही उबालूंगी। छोटे आलू करके इनको अच्छे से साफ़ पानी में धो लिया है, क्योंकि हम इस पानी को यूज में लेंगे वापस से। और आप देख सकते हैं मैंने आलू और chole डूब जाए इतना ही पानी लिया है और इसमें डाल दिया है नमक। और अब मैं 4 से 5 सीटी इसमें ले लूँगी कुकर में। 4-5 सीटी लेने के बाद हमारे आलू chole पक चुके हैं और आलू हमारे देख सकते हैं इस तरह से पक गए हैं। तो हम इसी में मैश कर सकते हैं, आलू को अलग से निकालने की ज़रूरत ही नहीं है। इसमें हम इस तरह से मैश कर लेंगे, इस पानी को हम यूज में ले लेंगे। मैंने कढ़ाई में रख दिया है सरसों का तेल। हम सरसों के तेल में ही सब्जी बनाते हैं। सरसों के तेल मैंने रख दिया है और मैंने लिए थे 2 छोटे साइज़ के टमाटर थे जिनको काट लिए थे। इसी पे मैं मसाला मिक्स कर दूंगी, जिसमें लिए मैंने मिर्ची, धनिया, हल्दी और नमक। आधे आधे चम्मच मैंने चारों चीज़ ले ली हैं और इनको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। तेल हमारा गर्म हो गया है और इसमें डाल दिया है मैंने जीरा और आधे चम्मच डाला है मैंने हींग। डालने के बाद मैं डालूंगी इसमें सूखी लाल मिर्च। सूखी लाल मिर्च डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मैंने डाल दिए 2 हरी मिर्च कटी हुई और जो मसाला मैंने बनाया था टमाटर के साथ में वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और अच्छी तरह से हमें इसको चलाते रहना है जब तक कि ये पक नहीं जाता। पकने का मतलब है इसमें तेल ऊपर आ जाएगा, तब तक हमें चलाते रहना है। और अब मैं इसमें डाल दूंगी दही, जिसको मैं थोड़ा सा फेंट लिया था। और दही डालते समय हमें इसको रेगुलर चलाते रहना है जब तक कि दही पक नहीं जाता। इस तरह से पक नहीं जाता जब तक हमें दही को रेगुलर चलाते रहना है। और दही हमारा जब पक जाएगा तो इस तरह से दिखेगा, आप देख सकते हैं कि इसी तरह से हमारा दही दिखेगा, कि मसाला दिखेगा, क्योंकि जब दही पक जाएगा तो तेल ऊपर आ जाएगा। और उस स्टेज पे हमें डालने हैं इसमें, उसमें से जो भी मोटे आलू बच जाएँ उनको हम इस तरह से चम्मच से निकाल के डाल देंगे, इस तरह से मैश कर देंगे। या पाव भाजी जो मैश करने का आता है उससे भी हम इसको बाद में मैश कर सकते हैं, या फिर इस तरह से मैश कर लेंगे। और जो मैंने आलू और chole का जो पानी था उसको साथ में पूरे को डाल दिया है, क्योंकि हमने आलू और chole दोनों ही अच्छे से वॉश करके उबाले थे। और ये इस तरह से मैंने डाल दिए हैं, आप देख सकते हैं। और अब मैं इसमें थोड़ा पानी और डाल दूँगी। पानी डालने के बाद और थोड़ी देर इसको चलाने के बाद अच्छी तरह से, और हम इसको ढक्कन लगा के उबलने देंगे।
ढक्कन लगाने के बाद हमको 10 मिनट के लिए उबलने देना है और ढक्कन हमें प्रॉपर पूरा बंद नहीं करना है, थोड़ा सा साइड में से खुला रखना है। और आप देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी किस तरह से थोड़ी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। फिर से मैंने इसको पका के बंद करके पकाया था और अब हमारी सब्ज़ी बनके रेडी है। आप देख सकते हैं, ये देखिए किस तरह से पहले जब हमने पानी डाला था अलग दिख रहा था और अब हमारी सारी सब्ज़ी अच्छे से मिक्स हो गई है और बन गई है। सब्ज़ी हमारी बनके रेडी है और अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया। और आप हमारी सब्ज़ी को देख सकते हैं कि हमने फटाफट सब्ज़ी chole, aloo chole ki sabji आपको तुरंत बनानी है तो आप इस तरह से बना सकते हैं।